साथ योग मैं गेंदे की खेती के बारे मैं आज आपको बताना चाहरा हूँ अपने चैनल के मात्यम से गेंदे की खेती समस्त भारत में विवसाई कारिये के लिए उगाई जा रही है गेंदे फूल के लिए भी उगाये जाते हैं फूल के लिए भी इसको काम में लिया जाता है गेंदा मेरी गॉल्ड या हजारा संपुन भारत में उगाये जाने वाली पुस्पेरी गॉल्ड की उत्पत्ति मेक्सिको में हुई थी इसकी उप्योगता आसानी से उगाई जाने वाली पुस फसल के करने ये राजस्तान में अत्यदिक लोग प्रिये हो गई है इसकी बेवसाई खेती किर्सकों के लिए बहुत लाबपर्द है गेंदे के फूलों का उप्योग अधितर उसदी के रूप में लिया जाता है पत्यों के पेस्ट को फेड़ों को उपचार वे पत्यों के रस को कान के दर्द वे फूलों के रस को खून को साफ करने के लिए उप्योग में लिया जाता है गेंदे की खेती टमाटर बेंगन आदी फसलों में लगाने वाले रोग सुत्र किर्मी नेमी टोड की रोग थाम के लिए परियोग में लेता है किसमे गेंदे की मुख्यत निमिलिक दो परकार की किसमे है फ्रेंच गेंदा इस जाती का फूल छोटे लगवक ढ़ाई से पांच सेमी के होते है पोधे की मुचाई पचीस से पचास सेमी होती है यह किसम फूल बहुत अधिक मातरा में देती है फूलों को रंग पीला नारंगी बैंगनी तता लाल आदी होता है अफ्रीकन गेंदा अच्छा अफ्रीकन गेंदे है अफ्रीकन किसम बड़े फूलों वाली लगवक पांच से साथ सेमी चोड़ी तता पोधे की मुचाई पेंटारी से सो सेमी होती है फूलों को रंग हलका पीला वे नारंगी होता है खोलों को व्योशाई खेती के लिए सार्वेदिक उप्योग इसी किसम में किया जाता है जलवाई हूँ अब गेंदे के बारे में जलवाई के बारे में बता रहा हूँ जलवाई हूँ इसके लिए कैसी होती है गेता मुख्यत गरम मौसम में उगाया जाता है लेकिन अत्यदिक सर्दी में सर्दी छोड़ कर इसे किसी भी समय में किसी भी मोसम में उगाया जा सकता है मिट्टी इसके लिए खाद वाली हल्की वालूई दौमट मिर्दा इसके लिए सबत्तम रहती है नदी कर रेद में इसको मतलब उगाया जा सकता है और रेतिली जमीन में इसको अच्छे तरीके से गेंदा की फसल को किया जा सकता है बीजदार वोगवाई गेंदा बीज द्वारा आसानी से लगाये जा सकता है बीजों को सामानत पोधे को घर में लगा कर पोधे का इस्तान तर्ग खेत में किया जा सकता है खाद या उरोरत अंतिन जुलाई के माहा में खेत में 200 से 2500 कौंटल सड़ी हुई गोबर की खाद 50 किलो नाइट्रेट 50 किलो फासफोरस तता 50 किलो यूरिया परती हेक्टर खेत में डालनी चाहिए रोपाई के लगवग एक महीने पस्चाद 40 किलो यूरिया परती हेक्टर खड़ी फासल में पानी के साथ देवें रोपाई केंदे की रोपाई कैसे करें उसके बारे में मैं आपको पता रहा हूँ जब पोधा लगवग तीन सब्ता का हो जाए तो इनकी रोपाई खेत में करते हैं रोपाई के तुरंत बाद सिचाई करें तता रोपाई साइकाल लाइन में करते हैं लसान की टाइम में लाइन बदनी चाहिए लाइन से पोधे वे पोधे की दूरी 45-60 सहमी रखनी चाहिए समय समय पर सिचाई वे निराई गुड़ाई तथा गर्मी की फसल में 5-6 दिन के अंतर पर सिचाई आउशक होती है दो-तीन उड़ाई परियाप्त हैं इसके लिए दो-तीन निलाई करनी काफी मानी जाती है ताकि फसल कुछ मिटी चड़ सके पोधे गिर नहीं सके अच्छा व्योधी एव कीट जो इसके रोग लग जाते हैं उसके बारे में मैं इसको बता रहा हूँ गेंदय पर कीडों में बीमारी का परकोप कम होता है क्योंकि यह सक्त किसम का पोधा होता है कभी-कभी पत्तियां के शुकरने की बीमारी जो वाइरस के कारण होती है दूर करने के लिए पोधे को उखाड़ कर तुरंत जला देना चाहिए पानी के निकासी ठीक ने होने के कारण फुट रोप नामक बीमारी लग जाती है जिसमें दूर करने के लिए जीरो पाइंट पांच प्राइट थ्यान का च्छड़काओ करना इसमें जरूरी है अब गेंदे की अपज कैसी होनी चाहिए गेंदा लगवक दो माहा बाद फूल देने लगता है फूलों की तुड़ाई साइकाल को करनी चाहिए साइकाल में करनी चाहिए उसके बाद फूलों की पेदवार 30,000 से 40,000 किलो गिराम परती हेक्टर होती है गेंदा भारत में उगाई जाने वाली बहुत महत्तों फसल है इसलिए इस पे ध्यान देना चाहिए अज़े गेंदा की फसल आज के यहां जो भी वेवसाई करूप में बहुत ज़्यादा इसाब से ज़्यादा काम में ली जा रही है इसलिए मैं आपको बताना चाहरा हूँ गेंदा की फसल ज़्यादा से ज़्यादा होए इसमें निसन पोच होके होए मतलब गेंदा ज़्यादा से ज़्यादा लगा है क्योंकि यह वेवसाई करूप में खूब चब रहा है कोई आदमी यह सोचे कि गेंदा का क्या करना है यह वेवसाई करूप में यह फूल मालाओं के रूप में भी उपयोग मिलिया जाता है दवाईयों के रूप में भी इसको इसको इस्तमाल किया जाता है इसलिए मतलब गेंदा की फसल के बारे में में ज्यादा से ज्यादा लगाने की मतलब सलाह आपको देता हूं कि गेंदा ज्यादा से ज्यादा लगाया जाए क्योंकि हमारा रेतिला जो मतलब मैं गेंदा के बारे में मतलब सलाह देता हूँ कि गेंदा ज्यादा से ज्यादा लगाए जाए आज के लिए वसीत नहीं